Hello everyone, welcome to Panacea Academy. So guys, इस लेक्चर में हम लोग JEE Advanced का इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। JEE Advanced का इस बार का जो क्वेश्चन है बहुत ही बेसिक आया हुआ था, मतलब कि कंसेप्चुअल तो था ही, ऑल्दो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, गुड लेवल का क्वेश्चन बोल सकते हैं, ठीक है। तो चलो गाइस फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कुछ क्वेश्चन है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का, ठीक है। करंट इलेक्ट्रिसिटी हो गया, कैपेसिटर हो गया, ठीक है, RC circuit, RL circuit, AC, ये सब का क्वेश्चन हम लोग कुछ डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, एक बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज दे रखा है, ठीक है, 50 वोल्ट का बैटरी लगा हुआ है, ठीक है, बैलेंस कंडीशन दे रखा है। ये जो सर्किट दिख रहा है ये व्हीटस्टोन ब्रिज सर्किट है, बैलेंस्ड है, ठीक, गिवन है। और ये जो रेसिस्टेंस आर थ्री है, ठीक है, आर थ्री कौन सा है बता देते हैं, ये है R one, this is R one, this is R two, this is R three and this is R four, ठीक। तो आर थ्री का अल्फा दे रखा है, टेम्परेचर कोएफिशिएंट दे रखा है zero point zero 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 four degree पर सेल्सियस, ठीक है। अब देखो और क्या बोला जा रहा है कि अगर आर थ्री का टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री से बढ़ा दिया जाए तो इसके और इसके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, ठीक है। तो देखो गाइस, जब टेम्परेचर नहीं बढ़ा है, ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सॉल्यूशन, ठीक। अगर हम लोग टेम्परेचर नहीं बढ़ाते हैं, ठीक, तो इस कंडीशन में देखो रेशियो चेक किया जाए, sixty by three hundred equal to hundred by five hundred, ठीक। तो क्या होगा, दोनों इक्वल है, इसका मतलब बैलेंस्ड हुआ। अब बैलेंस जैसे ही बैलेंस्ड हो गया तो इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच का पोटेंशियल, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, जीरो हो जाएगा, यानी V S minus V T क्या होगा, जीरो हो जाएगा। कब, यह इनिशियल था, इनिशियल जब हम लोग टेम्परेचर नहीं बढ़ाए थे, ठीक। अब क्या करते हैं, अब हम लोग टेम्परेचर को राइज करते हैं, कितना राइज कर रहे हैं, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, तो रेसिस्टेंस भी चेंज कर जाएगा, ठीक। यानी अगर हम लोग आर थ्री डैश निकालें, ठीक, टेम्परेचर राइज करने पे आर थ्री डैश निकाले तो क्या होगा, R three one plus alpha delta T, ठीक। तो आर थ्री कितना हो जाएगा, देखो आर थ्री डैश कितना हो जाएगा, आर थ्री कितना है, three hundred, one plus alpha, alpha का value zero point zero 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 four और डेल्टा टी हंड्रेड, ठीक। जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा तीन सौ बारह ओम, ठीक। तो अब जो मेरा नया रेसिस्टेंस हो गया तीन सौ बारह ओम हो गया, ठीक है। अब हम लोग को निकालना है, तो देखो गाइज अब ये सर्किट इस तरह नहीं रहा, ठीक। अब ये सर्किट हो गया सिंपल सा, ठीक, कि यहाँ पर जो थ्री हंड्रेड ओम का है अब ये तीन सौ बारह ओम हो गया, ठीक है, सिंपल ऐसे समझो, अब ये तीन सौ बारह ओम हो गया। इस कंडीशन में अब क्या पोटेंशियल डिफरेंस होगा, V S minus V T अब क्या होगा, ठीक है। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, देखो अगर हम लोग इसके क्रॉस का ड्रॉप निकालें, देखो करेंट जाएगा, ठीक है, ऐसे करेंट फ्लो करेगा, पैरेलल है, ये ब्रांच पैरेलल है, ये ब्रांच पैरेलल है, यह आइडियल वोल्ट मीटर है, आइडियल है, ठीक है, आइडियल है, जब तक कुछ नहीं गिवन है तो आइडियल ही मान के चलेंगे, ठीक है। अब ये देखो यहाँ से करेंट इन कर रहा है, ठीक, तो 60 ओम इधर, यानी यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस, करंट इसमें ऐसे फ्लो करेगा और इसमें ऐसे फ्लो करेगा, ठीक। तो अगर इस ब्रांच का अगर करंट इसमें I one ले लेते हैं, इसमें आई टू ले लेते हैं, तो अगर I one निकालना चाहें तो क्या हो जाएगा, 50 अपन टोटल रेसिस्टेंस, यानी 60 प्लस 312, ठीक, यानी कितना हो जाएगा 50 अपन, इसको कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा 273, इतना एम्पियर का करंट फ्लो करेगा, ठीक। इसमें करंट निकाले आई टू निकाले तो आई टू क्या आएगा, 50 अपन कितना हो जाएगा five hundred plus five hundred six hundred, इतना एम्पियर का करंट फ्लो करेगा, ठीक। अब देखो प्लस माइनस ऐसे इन करेगा। हम लोग क्या जानते हैं कि जितना भी एलिमेंट्स जो होता है, रेसिस्टर, कैपेसिटर, इंडक्टर, जितना भी ये सारे सब एलिमेंट्स होते हैं, ठीक, अगर करंट इंटर कर रहा है तो ये प्लस और ये माइनस। ऐसा क्यों? क्योंकि ऐसा इसलिए कि यह एनर्जी अब्जॉर्बिंग एलिमेंट होता है, ठीक। रेसिस्टेंस हो गया, ठीक, ये रेसिस्टेंस हो गया, करंट इंटर कर रहा है, ये प्लस और ये माइनस। कैपेसिटर हो गया, ये प्लस ये माइनस अगर करंट इंटर कर रहा है, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, ये सारे जो हैं एनर्जी एब्जॉर्बिंग एलिमेंट होते हैं, ठीक, मतलब कि एनर्जी को क्या कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, ठीक। तो ये इस तरह हम लोग इस तरह साइन देते हैं, ठीक है। अब देखो जब इसको सॉल्व करेंगे करंट आ गया, ठीक। अब इसके क्रॉस का पोटेंशियल निकालना है, मतलब इसके क्रॉस का ड्रॉप ले लो, इसके क्रॉस का ड्रॉप ले लो, है ना, ठीक। हम लोग को यही तो निकालना है। तो अगर हम लोग ड्रॉप निकालें, ठीक, इसके क्रॉस का ड्रॉप क्या है, ठीक है, इसके क्रॉस का ड्रॉप क्या है, या डायरेक्ट हम लोग को इस लूप में अगर हम लोग देखो करंट तो ऐसे ही फ्लो कर रहा है, ठीक, करंट कैसे फ्लो कर रहा है, ऐसे फ्लो कर रहा है, तो ये एक बाहर वाला लूप बन रहा है, ठीक। हम लोग को यही भी निकालना है, ठीक है। चलो इसको इरेज कर देते हैं, ठीक। तो भी कितना हो जाएगा, भी जो होगा रीडिंग जो हो जाएगा V S minus V T हो जाएगा, यही होगा, मतलब हम लोग ऐसे चल लो, ठीक। तो देखो करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, ठीक, ठीक है, ठीक, इस लूप में चलो, ठीक। तो देखो अगर हम यहाँ से चलें, ठीक है, साइन कुछ भी ले लो, प्लस माइनस, ठीक, तो क्या होगा, भी का राइज हो गया, सॉरी माइनस भी हो गया, के वी लगाते थे इस बाहर वाला लूप में, ठीक। फिर ऐसे आए, ठीक, इसमें करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, ठीक है, तो प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हैं, इधर से देखो ऐसे आए, ऐसे ऐसे ऐसे, प्लस से माइनस की तरफ, इसमें क्या है करंट आई टू है, सॉरी माइनस से प्लस की तरफ जा रहे हैं, तो कितना का राइज हो जा रहा है, plus hundred up into current कितना है I two, fifty by six hundred, ठीक। फिर ऐसे जा रहे हैं तो ड्रॉप हो जा रहा है, यानी कि क्या हो जा रहा है six hundred minus sixty into कितना करंट फ्लो करा है, five fifty by three seventy two ampere, ठीक। तो यहाँ से अगर हम लोग भी निकालना चाहें तो क्या हो जाएगा, सिक्सटी इंटू फिफ्टी भी निकालना चाहें, और this is equal to zero, K V L लगा दिए, यहाँ पर क्या लगा दिए, के वी एल लगा दिए, ठीक। तो यहाँ से भी के लिए सॉल्व करेंगे तो ये आएगा अप्रॉक्सीमेटली, सॉल्व करने, ठीक, सॉल्व करने पे आएगा जीरो पॉइंट टू सेवन वोल्ट, कितना आएगा, जीरो पॉइंट टू सेवन वोल्ट, ठीक है। तो वेरी सिंपल क्वेश्चन, ठीक है, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का यह क्वेश्चन बहुत ही सिंपल था, ठीक, बेसिक सा क्वेश्चन था, ठीक। क्या करना था, केवीएल और केसीएल लगाना था, ठीक है। चलो ठीक, फिर सेकंड मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक। क्या है, दो कैपेसिटर दे रखा है, C one two thousand plus minus. So एक सेकंड क्वेश्चन क्या है, दो कैपेसिटर दे रखा है, C one two thousand plus minus ten picofarad, ठीक है। इसमें एरर का कंसेप्ट आ गया है ना, क्या निकालना क्या है, we have to find the percentage error in the calculation of energy store in the combination of capacitor, ये निकालना है, ठीक है। जेईई एडवांस का क्वेश्चन है ट्वेंटी ट्वेंटी का। दोनों कैपेसिटर सीरीज में कनेक्टेड है, भी वोल्ट का लगा हुआ है, और देखो गाइस सब में क्या दे रहा है, ये एरर दे रखा है, ठीक। इसका मतलब सी वन में कितना एरर है, प्लस माइनस टेन का, सी टू में कितना है, प्लस माइनस फिफ्टीन का, वोल्टेज में कितना है, plus minus zero point zero two volt का, है ना, ये एरर दे रखा है, ठीक है। We have to calculate the percentage error in the store energy इस कैपेसिटर में सी वन सी टू में, ठीक। तो देखो गाइस बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक। अगर ध्यान से देखा जाए तो जो एनर्जी स्टोर इन कैपेसिटर होता है, ठीक है, इन दोनों का पहले देखो, इन दोनों को सी इक्विवेलेंट सीरीज में है तो सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, C one C two upon C one plus C two, ठीक है, ये सीरीज में हो जाएगा इक्विवेलेंट, मतलब इन दोनों के बदले हम लोग सी इक्विवेलेंट लगा सकते हैं। अब भी वोल्ट का बैटरी लगा हुआ इस सी इक्विवेलेंट के क्रॉस, ठीक है, इसका मतलब क्या होगा कि इसमें एनर्जी स्टोर होगा कितना, one by two C V square, है ना, यानी एनर्जी स्टोर कितना हो जाएगा, energy store one by two C equivalent V square, यानी कितना हो जाएगा one by two C one C two upon C one plus C two V square, ठीक। यानी यह एनर्जी हो गया, स्टोर्ड हो गया, ठीक। और हम लोग को क्या निकालना है, we have to find the energy percentage error in the calculation of energy store, ये हम लोग को निकालना है, ठीक है। यानी इस इसमें जो एनर्जी स्टोर होगा इसमें कितना का एरर आएगा वो हम लोग को निकालना है। तो देखो गाइस, ई बराबर क्या लिखेंगे, ई बराबर one by two C one C two upon C one plus C two V square. अब देखो हम लोग एरर का जब भी एरर जब हम लोग पढ़ रहे थे तो परसेंटेज एरर कैलकुलेट करने के लिए परसेंटेज एरर क्या होता है, अगर एनर्जी में परसेंटेज एरर निकालना है, ठीक है, इसमें एरर निकालना है तो क्या होगा, D by E into hundred, ठीक। और ये क्या है, डी बाई ई क्या बता रहा है, फ्रैक्शनल चेंज इन एनर्जी, है ना, fractional change in energy into hundred, ठीक, यानी हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो परसेंटेज एरर आ जाएगा, ठीक। अब देखो ये परसेंटेज एरर कैसे निकालेंगे, तो हम लोग दोनों तरफ लॉग ले लेंगे, एल एन ले लेंगे, ठीक। तो एल एन ई बराबर कितना हो जाएगा, one by L N one by two, L N one by two plus L N C one plus L N C two plus minus L N C one plus C two, ठीक, प्लस टू एल एन भी, ठीक है। आई होप दिख रहा होगा, ठीक है। अब देखो, अब दोनों तरफ क्या करेंगे, पार्शियल डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, डी ई बाई ई, ठीक, equal to L N two constant है, कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, D C one by C one plus D C two by C two minus D C one plus C two upon D C one plus C two, ठीक है, C one plus C two, ठीक है, plus two D V by V, ठीक है। अब देखो यहाँ पर बात हो गया कि डी सी वन क्या है, तो देखो गाइज डी सी वन ये रहा, डी सी वन। अब देखो हम लोग को परसेंटेज मैक्सिमम एरर निकालना है, ठीक, तो we have to decide the sign कि हम लोग प्लस लेंगे माइनस लेंगे। तो सी वन सी टू को क्या ले लेंगे, प्लस ले लेंगे, यानी एज इट इज है जैसे कैलकुलेशन कर देंगे, ठीक है। तो देखो तो ये रहा डी सी वन का वैल्यू, डी सी वन, ये रहा डी सी टू का वैल्यू, ये रहा डी वी का वैल्यू, है ना, डी वी का वैल्यू, ठीक। अब देखो, अब पुट द वैल्यू, ठीक है, जब वैल्यू पुट करेंगे और सी वन सी टू क्या है, ये रहा सी वन, ये रहा सी टू, ये रहा भी, ठीक है। तो देखो ये क्या हो जाएगा, D C one ten by two thousand plus fifteen by three thousand minus, ठीक, माइनस दोनों में कितना का एरर आ जाएगा, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, twenty five, twenty five upon C one plus C two करेंगे तो कितना हो जाएगा, five thousand plus two time D V कितना होगा, zero point zero two, zero point zero two upon voltage five, ठीक। तो यहाँ से कैलकुलेट करेंगे D E by E, D E by E, ठीक है, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे और परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज एरर यानी D E by E into hundred, यही करेंगे, यानी दोनों तरफ क्या करेंगे, हंड्रेड से निकाल मल्टीप्लाई कर देंगे और this is this give percentage error, किसमें एरर दे देगा, एनर्जी में, ठीक है, percentage error in energy calculation, ठीक है। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आता है अपना, ठीक है, सॉल्व करते हैं, ठीक, सिंपल सॉल्व करके देख लेते हैं कितना आता है, ten by two thousand plus fifteen by three thousand Ten by two thousand plus fifteen by three thousand minus twenty five by five thousand plus zero point zero four by five, ठीक है। और तो ये आता है thirteen by thousand into hundred, ठीक है, इंटू हंड्रेड, ठीक। तो दो जीरो से जीरो कट गया, नहीं वन पॉइंट थ्री परसेंट का एरर आता है, ठीक है। This is the very simple question. कितना का एरर आया, one point three seven percent का एरर, ठीक है। देखो गाइज किस तरह इलेक्ट्रोडायनेमिक्स में एरर का कंसेप्ट इन कर दिया है ना। तो ये एक बेसिक सा क्वेश्चन था, ठीक। इसमें कुछ नहीं करना था, सिंपली क्या करना था, दोनों तरफ लॉग लेके पार्शियल डिफरेंशिएट करके और सारा वैल्यू दिया हुआ था उसको पुट कर देना था, ठीक है। आई होप क्वेश्चन समझ में आया होगा, ठीक है। चलो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। क्या है, दो एल आर सर्किट दे रखा है ना, बेस्ट क्वेश्चन है, one of the best question. L R circuit दे रखा है, ठीक, दिख रहा होगा, ठीक है। V one V two voltage है, ठीक है, एन वन एल टू दो इंडक्टर है, ठीक है, इस तरह कनेक्टेड है, ठीक। अब दे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि at steady state value total work done by battery against the induced EMF, कि जब स्टीडी स्टेट में जब ये दोनों स्विच को क्लोज करते हैं ना, and both switch is closed, तो एट स्टीडी स्टेट, जब स्टीडी स्टेट में पहुंचता है तो ये दोनों बैटरी का वर्क डन कितना होगा, किसके अगेंस्ट में, इसमें के इंड्यूस्ड ईएमएफ के अगेंस्ट में, ठीक है। तो देखो इसको हम लोग पहले बेसिक से देखते हैं, उसके बाद देखते हैं कि इसको कैसे बना सकते हैं, इजीली बना सकते हैं ना, एकदम very easy question, one of the best and easy question है ना। देखो कंसेप्ट क्या है कि जो बैटरी वर्क डन करेगा क्या वही वर्क डन इंडक्टर में एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा? यस, वही वर्क डन एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाएगा, है ना। अब देखो तो सब, अब देखो ये करंट फ्लो कर रहा है वी वन की वजह से, इसमें एक फ्लक्स जनरेट होगा ना, ठीक है, इसमें फ्लक्स, इसमें फ्लक्स जनरेट होगा, ठीक। यह फ्लक्स इस कॉइल को भी लिंक करेगा, इस आई टू की वजह से इसमें भी फ्लक्स जनरेट होगा, है ना, जिसके वजह से इन दोनों के बीच म्यूचुअल इंडक्शन आ जाएगा ना। तो उस म्यूचुअल इंडक्शन का वैल्यू दे रखा है, म्यूचुअल इंडक्टेंस का वैल्यू दे रखा है फाइव मिली हेनरी, ठीक। अब देखो अगर कॉइल वन, चलो थोड़ी देर के लिए इसको कॉइल वन बोलते हैं, कॉइल वन, और ये रहा कॉइल टू, टू, ठीक। मेथड फर्स्ट वन, अब पहले देखते हैं मेथड फर्स्ट, जो कंसेप्ट है, क्या इसमें कंसेप्ट लग रहा है, है ना, उस कंसेप्ट को देखते हैं। तो कॉइल वन में जो फ्लक्स डेवलप होगा किसके किसके वजह से होगा, एक तो करंट I one की वजह से, है ना, खुद की वजह से, और एक म्यूचुअल इंडक्शन की वजह से, है ना, एक खुद की वजह से होगा यानी करंट खुद की वजह से मतलब I one की वजह से, और एक म्यूचुअल इंडक्शन की वजह से। तो म्यूचुअल इंडक्शन की वजह से किसकी वजह से होगा, दूसरे की वजह से। तो अगर फाई वन लिखना चाहे flux in one due to, तो क्या लिखेंगे, एल वन आई वन, L one I one plus M I two, ठीक, ये फाइव वन हो गया, यानी इसमें फ्लक्स डेवलप हो गया है ना, बेसिक सा, एकदम बेसिक सा। अब हम लोग जानते हैं लेंज लॉ के अनुसार कि जो फ्लक्स डेवलप होगा तो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या हो जाएगा, d phi by d t. EMF क्या डेवलप होगा, E one d phi one by d t. तो जब हम लोग इसको निकालेंगे तो क्या होगा, L d I one by d t plus M d I two by d t, यही इसमें ईएमएफ डेवलप हो जाएगा, है ना। अब इस ईएमएफ डेवलप होने की वजह से इसमें पावर डेवलप होगा, है ना, करंट तो फ्लो करेगा, कंटिन्यूअसली फ्लो करेगा, ठीक। हम लोग बाद में स्टीडी स्टेट की बाद में बात कर लेंगे, अभी जनरल देख रहे हैं कि क्या क्या हो रहा है ना। तो इस ईएमएफ की वजह से और करंट फ्लो कर रहा है, यानी देखो सपोज कर लो ये बैटरी है, ये बैटरी है, है ना, कोई ई बैटरी है और इसमें करंट जा रहा है, तो इसमें पावर होगा, है ना, कुछ तो पावर स्टोर्ड होगा, है ना, पावर, ठीक। तो जो पावर डेवलप्ड होगा, डेवलप पावर, है ना, अगर P1 की बात करें तो क्या होगा, E one I one, ठीक, this is power E one I one, ठीक। तो एनर्जी स्टोर क्या होता है, एनर्जी स्टोर, तो एनर्जी स्टोर कितना हो जाएगा, स्टोर एनर्जी स्टोर कितना हो जाएगा, integration P one D T, यही होगा। किसी टी टाइम में जीरो से टी के लिए करते हैं तो यही एनर्जी स्टोर होता है। हम लोग तो बेसिक यही पढ़े कि एनर्जी स्टोर जो होता है इंटीग्रेशन पी डी टी, ठीक। अब देखो तो देखो यहाँ पी वन का वैल्यू रखो ई वन आई वन, ठीक, ई वन आई वन, ठीक है। यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा एनर्जी स्टोर, ठीक। चलो इधर इरेज कर देते हैं ना, इधर इरेज कर देते हैं, ठीक। तो एनर्जी स्टोर कितना हो जाएगा, energy store integration P one, P one मतलब E one I one, E one क्या है, L one I one D I one by D T into D T plus M one I one D I two by D T into D T, यही होगा। इसमें पुट करेंगे, ठीक, इन इन दोनों का यूज करके इसमें पुट करेंगे तो यही आएगा। डी टी से डी टी कैंसिल, ये भी कैंसिल, यानी ये क्या बन गया, देखो चलो इसको साफ साफ लिख देते हैं क्या बन गया। देखो I one plus plus M I one D I two, यही बन गया, ठीक है, जीरो से टी के लिए, ठीक, जीरो से टी के लिए है ना, टी टाइम के लिए इंटीग्रेट करें तो टी के लिए हो गया। तो अब देखो अब यहाँ पे स्टीडी स्टेट वैल्यू के लिए है ना, तो यहाँ पे I one है वेरिएबल तो क्या हो जाएगा, स्टीडी स्टेट वैल्यू में हो जाएगा, ठीक। तो अगर हम लोग इसको डिफ्रेंशिएट करें, ठीक, चलो इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं, एनर्जी स्टोर इन वन, ठीक है, ये ई वन हो गया, इसमें हो गया। सिमिलरली अगर इसकी बात करते हैं, सिमिलरली अगर ई टू की बात करते हैं कि एनर्जी इस कॉइल टू में कितना स्टोर होगा, तो इसको क्या लिख सकते हैं, ठीक, integration L two I two D I two plus M I one D I one, sorry M I two D I one, ठीक है, जस्ट अपोजिट हो जाएगा, ठीक, जैसे ये लिखे वैसे ये इसमें स्टोर हो जाएगा, ठीक। ये इक्वेशन दो हो गया है ना। तो टोटल एनर्जी स्टोर, अब देखो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या होगा, one by two L I square, इसका भी क्या हो जाएगा one by two L I square हो जाएगा, एल आई वन स्क्वायर, ठीक है, इसका क्या हो जाएगा one by two L I two square हो जाएगा, ठीक। तो चलो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, इतना के बदले क्या लिख सकते हैं, ठीक है, इसको टाइम हटा दूँ क्योंकि यहाँ पर करंट का लिमिट फंक्शन क्या हो गया, करंट का फंक्शन हो गया, तो यहाँ पर मैक्सिमम करंट हो जाएगा। तो अगर हम लोग टोटल एनर्जी स्टोर लिखें, ठीक है, एल वन को ऊपर लिख लेते हैं, एन वन है मेरा टेन मिली हेनरी, एल टू है ट्वेंटी मिली हेनरी और एम है फाइव मिली हेनरी, ठीक है, यह डाटा दे रखा है, ठीक। तो टोटल एनर्जी स्टोर्ड होगा या वर्क डन जो नेट होगा वो क्या होगा, E one plus E two, जितना एनर्जी स्टोर होगा उतना ही तो वर्क डन बैटरी कर रहा है, करंट किससे सप्लाई हो रहा है, बैटरी तो सप्लाई कर रहा है, तो टोटल एनर्जी क्या होगा, दिस प्लस दिस। इसको इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आ जाएगा one by two L one I one square plus one by two L two I two square, ठीक। इसको इंटीग्रेट करेंगे तो ये आ जाएगा, है ना। अब देखो यहाँ पर देखो एम एम कॉमन ले लेंगे, समझो एम कॉमन ले लिए, ठीक। तो यहाँ क्या बचेगा, integration I one D I two plus I two D I one, यही बचा। अब देखो ये क्या लिखा हुआ है, यह ध्यान से देखो, ये यह क्या है, यह लिखा हुआ है integration D I one I two, ये लिखा हुआ है ना, ठीक है। तो इसका हम लोग इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या होगा, I one और आई टू आ जाएगा, ठीक है। तो देखो इसके बदले हम डायरेक्ट लिख देते हैं यहाँ पर M I one I two, ठीक। तो इतना वर्क डन होगा बैटरी द्वारा। अब देखो अब सबका वैल्यू पता है आई वन आई टू, ठीक है, सबका वैल्यू क्या पता है, I one कितना हो जाएगा स्टीडी स्टेट में, इंडक्टर कैसा होता है, शॉर्ट सर्किट की तरफ बिहेव करता है, तो I one की बात करते हैं तो I one कितना हो जाएगा, five by five, five by five, one ampere. I two कितना हो जाएगा, आई टू हो जाएगा ten by twenty, twenty by ten, twenty by ten, two ampere, ठीक। I one I to पता है, ठीक है, इसका वैल्यू पुट करेंगे और हम लोग का आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो था, इस तरह हम लोग इसका एक प्रोसेस था बनाने के लिए, है ना, कि इसको जो भी आएगा इसका आंसर, ठीक है, ठीक। अब देखो यहाँ पे देखो, अब हम लोग दो बातें हो सकती हैं यहाँ पर कि जो म्यूचुअल इंडक्शन की वजह से होगा, यहाँ पर एडिटिव होगा या सब्ट्रैक्टिव होगा, ठीक, दो बातें, तो प्लस माइनस, ठीक। तो यहाँ पर इसलिए हम लोग प्लस माइनस लगा देंगे, ठीक है, प्लस माइनस जहाँ भी यहाँ पर लिखेंगे प्लस माइनस लिखेंगे, ठीक, माइनस भी हो सकता है प्लस भी हो सकता है, ठीक। अब एक बार प्लस लेके चेक कर लेंगे, एक बार माइनस लेके चेक करेंगे, ठीक है, बोथ आंसर आएगा, ठीक है, दो आंसर आ सकता है, ठीक, टू आंसर पॉसिबल, ठीक।
ठीक है। तो ये मेथड हुआ इसको सॉल्व करने का, ठीक है। सेकेंड मेथड क्या, हम लोग डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं कि जो एनर्जी स्टोर होता है, ठीक है। देखो अब ध्यान से देखो, चलो सेकेंड मेथड डायरेक्ट, ये हम लोग डायरेक्ट इक्वेशन लिख सकते हैं एक लाइन में, ठीक है, बिना इतना इंटीग्रेशन किए हुए। कैसे, ठीक है, कैसे, जो एनर्जी वर्क डन जो होगा, तो ये जानते हैं कि जो बैटरी वर्क डन करेगा सारा का सारा वर्क डन कहाँ स्टोर हो जाएगा, एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा। और किसमें किसमें स्टोर होगा, इसमें और इसमें, और एक दोनों की वजह से होगा जो म्यूचुअल इंडक्शन है, दोनों की वजह से स्टोर हो जाएगा ना। तो देखो इसकी वजह, इसमें कॉइल वन में कितना एनर्जी स्टोर होगा, one by two L I one L one I one square. Steady state की बात करते हैं तो यह करंट कौन सा होगा, स्टीडी स्टेट वाला करंट हो जाएगा ना। इसमें कितना होगा, plus one by two L two I two square, ठीक, प्लस माइनस। अब म्यूचुअल इंडक्शन में देखो साइन दिया दे नहीं रखा है ना, डॉट कन्वेंशन यूज होता है तो डॉट कन्वेंशन दे नहीं रखा है, इसलिए प्लस माइनस लेंगे, यानी दो वैल्यू पॉसिबल है, ठीक। कितना वैल्यू पॉसिबल है, दो वैल्यू पॉसिबल है, ठीक। तो इसमें एनर्जी किस, कितना स्टोर होगा, म्यूचुअल इंडक्शन में किसके किसकी वजह से हो रहा है, I one और आई टू की वजह से हो रहा है, तो M I one I two, ठीक है, डायरेक्ट लिख सकते हैं, ठीक है, ठीक। अगर कंसेप्ट पता होता, ठीक, तो डायरेक्ट लिख सकते हैं, ठीक। तो वैल्यू पुट करेंगे आंसर आ जाएगा, ठीक है। I hope समझ में आएगा, ठीक है। चलो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है two identical non conducting sphere of same mass and charge are suspended in air from a common point by two non-conducting massless string of same length. At equilibrium, the angle between the string is alpha. The sphere is now immersed in a dielectric liquid of density दे रखा है 800 kg per meter cube and dielectric constant epsilon r का वैल्यू दे रखा है 21. If the angle between string remain the same after the immersion, क्या दे रखा है अल्फा, ये जो एंगल बिटवीन द स्ट्रिंग है ये सेम रह रहा है, यानी ये जो हम थीटा ले रहे हैं ये थीटा सेम है, ठीक है। तो अब फर्स्ट ऑप्शन है electric force between the sphere remain unchange, ठीक। तो देखो फर्स्ट केस देख लो, सिंपल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, ठीक। तो अगर अभी होगा तो देखो एक तो इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा इधर एफ ई, ठीक। फर्स्ट केस क्या डिस्कस कर रहे हैं कि जब हम लोग एयर में था, ठीक है, कोई मीडियम लिक्विड में नहीं था, तो इस पर क्या लगेगा, एफ ई इधर लगेगा, एम जी नीचे लगेगा, टेंशन इधर लगेगा स्ट्रिंग में, ठीक, और ये रहा थीटा। तो यहाँ से देखो बैलेंस करेंगे तो क्या इक्वेशन बनेगा, T cos theta equal to M G, T sine theta equal to F E. ये दो इक्वेशन बना, इक्वेशन वन एंड इक्वेशन दो। चलो इन दोनों को हम एक इक्वेशन ले लेते हैं, इक्वेशन वन। अब देखो हम लोग जानते हैं कि जैसे ही किसी भी चार्ज स्फीयर बॉडीज़ को किसी भी डायलैक्ट्रिक मीडियम के अंदर डाल देते हैं तो उसका फोर्स रिड्यूस कर जाता है। देखो ध्यान से सुनो बात को, नेट फोर्स रिड्यूस करता है तो जो actual force between the two bodies है, ठीक। अब इसी बॉडीज को क्या किया गया, ठीक है, इप्सिलॉन आर का वैल्यू 21 दे रखा है, डेंसिटी का वैल्यू 800 के जी दे रखा है, के जी पर मीटर क्यूब। चलो क्या बोला है, इसी बॉडीज को हम लोग दोनों स्फीयर को अब एक लिक्विड में डाल देते हैं, ठीक। ये स्फीयर था, चार मास भी सेम है, चार्ज भी सेम है, लेकिन इक्विलिब्रियम पे अभी भी एंगल कितना है, थीटा है, ठीक। तो अब जो इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा F E by epsilon R लगेगा, है ना। तो यह देखो, यह जो फोर्स होता है नेट फोर्स होता है ना, एम जी नीचे लगेगा, ठीक। एक ऊपर की तरफ बायोन्स फोर्स लगने लगेगा, एफ बी लगने लगेगा, ठीक, क्योंकि किस में डाला जा रहा है, लिक्विड में डाला जा रहा है, तो लिक्विड में डालेंगे तो क्या होगा, एक बायोन्स फोर्स एक्ट करेगा, ठीक, टेंशन अभी भी लगेगा, ये थीटा एंगल होगा, ठीक। तो क्या बोल सकते हैं कि जो नेट फोर्स होता है, ठीक है, जो इंडिविजुअल्स फोर्स होता है चार्ज पे, चार्ज द्वारा बॉडी पे एक दूसरे पे, वो चेंज नहीं करता है कहीं भी, ठीक है, वो अब भी एफ ही लग रहा होगा, बट जो नेट फोर्स होगा वो चेंज कर जाता है। किसी भी लिक्विड या किसी भी मीडियम में रखते हैं, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वाले मीडियम में, तो नेट फोर्स चेंज कर जाता है, ठीक है। एक्चुअल जो फोर्स होगा electrostatics force between two bodies will remain same, is that clear? यानी जो ऑप्शन ए है electric force between the sphere remain unchange, पहला बात, दिस इज करेक्ट, ठीक है। पहला इलेक्ट्रिक फोर्स यानी force, electric force between body remain unchange, electric force में चेंज नहीं आएगा, दिस इज करेक्ट, ठीक है। नेट फोर्स बदल जाता है, एप्सिलॉन आर हो जाता है one by epsilon R, but electric field change नहीं करेगा, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट। अब देखो मास डेंसिटी के बारे में दे रखा है, ठीक है, मास डेंसिटी, चलो अब यहाँ पर टेंशन की रही बात, ठीक, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या हो जाएगा, एफ बी, देखो आप इक्वेशन लिखना चाहें तो T sine theta F E by epsilon R, ठीक है, एप्सिलॉन आर का वैल्यू 21 देखा दे रहा है, बाद में हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। टी कॉस थीटा अगर लिखना चाहें, टी कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा M G minus F B, T cos theta लिखेंगे तो M G minus F B, M G minus F B, ठीक है। यहाँ पर कुछ नहीं, फोर्स बैलेंस करना, ठीक है, वेरी सिंपल सी चीज़ है। टी कॉस थीटा ये कंपोनेंट आ जाएगा, तो यहाँ ऊपर जुड़ जाएगा T cos theta plus F B equal to M G, तो T cos theta equal to M G minus F B, ठीक है। अब देखो इक्वेशन दो, ठीक, इक्वेशन नंबर दो, यहाँ से क्या आ जाएगा, अगर यहाँ से देखा जाए तो T tan theta equal to T tan theta sorry tan theta equal to, चलो यहाँ पर टेंशन कुछ भी ले लो, टी डैश टी डैश, ठीक है, टेंशन बदल जाएगा, है ना, टी डैश टी डैश ले लेंगे। यहाँ पर एस निकालो, टेन थीटा इक्वल टू क्या आ जाएगा, F E by M G. यहाँ पर एस निकालेंगे तो टेन थीटा इक्वल टू क्या आ जाएगा, F E by epsilon R upon M G minus F B. क्या आ जाएगा, F E by epsilon R upon M G minus F B, ठीक है। अब देखो ये दोनों इक्वल है, टेन थीटा इधर भी है टेन थीटा, क्योंकि क्वेश्चन में दे रखा है कि angle remain same at equilibrium point, तो angle between string remain same at that equilibrium point, ठीक है। तो यहाँ से क्या लिखेंगे, यहाँ से देखो F E by M G equal to F E by epsilon R M G minus F B, ठीक है। अब देखो एफ ई एफ ई तो कैंसिल हो जाएगा, एम जी को क्या लिख सकते हैं, मास को क्या लिख सकते हैं, डेंसिटी बराबर क्या होता है, मास बाई वॉल्यूम, ठीक है। तो वॉल्यूम तो यहाँ भी सेम रहेगा, यहाँ भी सेम रहेगा, तो मास बराबर क्या होगा, रो भी। मास को हम लोग क्या लिख सकते हैं, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। यहाँ भी मास को क्या लिख सकते हैं, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, ठीक है। और इसको क्या लिख सकते हैं, ठीक है, ठीक है, इसको क्या लिख सकते हैं, F B rho L V G, ठीक है। अब देखो, ठीक है, डेंसिटी ऑफ लिक्विड दे रखा है, डेंसिटी ऑफ लिक्विड 8000, ठीक है, डेंसिटी ऑफ लिक्विड 8000 दे रखा है, ठीक है, ठीक। अब इसको हम लोग वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है, यहाँ पे पुट करेंगे, एप्सिलॉन आर का वैल्यू 21 पुट करेंगे, एम का वैल्यू पुट कर देंगे, एफ बी का value rho L V G put कर देंगे, है ना, वॉल्यूम ऑफ डेंसिटी, तो सारे जगह से वॉल्यूम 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 कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से जो आ रहा है डेंसिटी ऑफ स्फीयर, चलो कैलकुलेट करके हम दिखा देते हैं ना, सिंपल, इसको इरेज करते हैं, ठीक है, इसको इरेज करते हैं। यहाँ से देखो एफ ई एफ ई कैंसिल, तो क्या बन गया वन बाई एम, मास को क्या लिख सकते हैं, density of sphere V into G, ठीक, equal to one by epsilon R density of sphere V G minus density of liquid V G, यही बन गया। अब देखो वी जी वी जी दोनों तरफ से कैंसिल, ठीक है, कैंसिल हो गया। तो यहाँ से क्या आ गया, one by density of sphere equal to क्या आ गया, one by epsilon R into density of sphere minus density of liquid, ठीक है। यहाँ से ये आ गया, यानी इसको क्या लिख सकते हैं, ठीक है, और सिंपल में क्या लिख सकते हैं, ठीक है, देखो यहाँ से density of sphere equal to क्या हो गया, epsilon R times density of sphere minus density of liquid, ठीक है। वे हम लोग को क्या निकालना है, we have to find the density of sphere, ठीक है। तो चलो इसको इधर कर दोगे तो क्या होगा, epsilon R into density of liquid equal to Rho S density of sphere common आ जाएगा, one minus epsilon R minus one, ठीक है। तो डेंसिटी ऑफ स्फीयर क्या आ गया, epsilon R into density of liquid upon epsilon R minus one. Value put करेंगे twenty one into density of liquid क्या है आठ सौ बटा ट्वेंटी वन में से बन गया ट्वेंटी, ठीक है। तो बीस चौका अस्सी कट जाएगा चालीस, कितना आ गया आठ सौ चालीस के जी पर मीटर क्यूब, ठीक है। तो डेंसिटी ऑफ स्फीयर कितना हो जाएगा आठ सौ चालीस K G per metre cube. So option C is also correct, ठीक है। आई होप क्वेश्चन समझ में आया होगा, ठीक है, वेरी बेसिक क्वेश्चन, ठीक है। चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।